आज मैं आपको सुगर कंट्रोल करने का बिलकुल सही और तजर्बा वाला नुस्खा बताने जा रहा हूँ वो क्या है सबसे पहले नमर में अगर आप चाय पीते हैं तो रिशी गैनोटी बनाके उसमें पांच गुन कलोंजी का ओयल डालके फिर उसको आप प्या गई है सुभाशाम और साथ में यह जो इस्पारिलना है यह सुभाशाम खिराए ठीक है दो दो कैप्सुल अच्छा इसक के रिजल्ट देख लीजिए बहुत ही अच्छा और एफेक्टिक रिजल्ट है बहुत जल्डी आ जाता है और अगर कोफी पीते हैं तो उसके अंदर में आपको पांच मुन यह कलोंजी का ओयल जो मेरे पास है मैं आज भेज़ दूँगा जिली से ठीक है तो यह आप मंगा इससे क्या होगा इससे आप नॉर्मल जिन्दगी गुजारना शुरू कर देंगे और वो भी जो इंग्लिज दबाईयां जो ले रहे हैं आप सुगर के लिए जो इसका बहुत जाड़ा साइट इफेक्ट है मतलब यह घुटने जाम हो जाएंगे आँको रोशनियां दीरे करेंगे और बाल जहने लग जाएंगे इटनी फेल ओंगे और वह सारी साइट इफेक्ट है यह गर दो चीज़ इसक्राइश करते इसे क्या होगा कि आप उन सब साइट से बच जाएंगे, अक्सानाथ से बच जाएंगे, और सुगर, बहुत लोग कहते हैं कि सुगर कभी भी जो है ना, खतर नहीं होता है, मैं भी यह कहता हूँ, अगर आपको नॉर्मल जिन्दगी जीना है, तो जो मैंने नुस्खा बताया उसनों उसके पाजमाईएं, निशालला आप यहनको नॉर्मल जिन्दगी जीना चाहते हैं, अगर आप में छोड़ जाएंगे, फिर दीरे में जैसे आप बिमार के वैसे आप बिमार हो जाएंगे, इसलिए बेतर है कि इसको हमेशा लाइफ टाइम इस्तमाल करते रही है, और लाइफ टाइम आप स्वस्त बने रही है, और इस खावन ही फायदे हैं, मिशाल के दोर पे, जो दिन बार हम कच्रा खाते हैं, चाहे वो हावा की जरीए, पानी की जरीए, चाहे रोटी, सबजी की जरीए, या फल फ्रोड की जरीए, तो उन सब में जो जहरीले माब्द करने के बाद आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर मंगाना हो, तो मैरे वार्ट्व नम पर कॉंटक्ट कर सकते हैं, थैंक यू, शुक्रिया.